नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। कांग्रेस को सबसे तगड़ा झटका लगा, वही bjp के लिए सबसे खुशखबरी की बात। अब ऐसा क्या मामला है, आइए इस पूरे मामले को आपको सिलसिलेवार तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए, मामला दरअसल ये है कि पंजाब में कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा क्योंकि उसके मेन दाहिने हाथ कहे जाने वाले sunil jakhar ने उनका दामन छोड़ दिया, उन्होंने पार्टी छोड़ दी है और उन्होंने छोड़ते छोड़ते ये कहा है गुड बाय बाय बाय। हम सब जानते हैं कि जब कांग्रेस की सरकार थी पंजाब में तो वो कैप्टन अमरिंदर ने भी यही कहा था कि आज मैं अपमानित महसूस कर रहा हूं और आज कांग्रेस में मनमाना हो रहा है। उन्होंने भी कांग्रेस का जब दामन छोड़ दिया, मुख्यमंत्री से इस्तीफा दे दिया था, तो उसके बाद उनको लेकर कहा जा रहा था कि वो शायद bjp में शामिल हो जाएंगे, bjp के साथ गठबंधन कर लेंगे, क्योंकि फिर बाद में उन्होंने पार्टी का ऐलान कर दिया। लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। हाँ, एक शर्त उन्होंने जरूर रखी थी जो bjp ने पूरा किया। शर्त क्या था? शर्त ये था कि क्या आ, किसान तीन नए कृषि कानून वापस लिए जाएंगे, और ऐसा हुआ, उन्होंने वापस भी लिया, लेकिन इसके बावजूद वो bjp के साथ नहीं आया। अब सवाल ये है कि क्या sunil jakhar बीजेपी में शामिल होंगे? क्या sunil jakhar बीजेपी की तरफ रुख करेंगे? क्योंकि कांग्रेस का भविष्य क्या है वो बाखूबी जानते हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ करेंगे, ये सवाल बना हुआ है जिसका इंतज़ार करना होगा कि sunil jakhar आखिर कब दे रहे हैं और कैसे देंगे। क्योंकि sunil jakhar ने कांग्रेस का दामन छोड़कर एक बात तो साफ जाहिर कर दिया कि अब पंजाब में कांग्रेस के लिए कुछ बचा नहीं है। देखते हैं कि sunil jakhar आखिर bjp की तरफ जाते हैं या आम आदमी पार्टी की तरफ, या फिर वो क्या रुख अपनाएंगे या राजनीति से ही संन्यास ले लेंगे। ये तमाम सवाल है जिसका जवाब सिर्फ और सिर्फ sunil jakhar ही दे सकते हैं, उनके अलावा कोई नहीं दे सकता। तो देखते हैं कि आखिर पंजाब की राजनीति में क्या भूचाल मचता है, उनकी पार्टी छोड़ने से कांग्रेस की स्थिति कहाँ होती है। क्योंकि इससे पहले भी एक खबर आई थी जो हमने आपको बताया था कि पंजाब में नई कांग्रेस बन रही है जिसमें चरणजीत सिंह चन्नी के सहारे चल रहा है, जिसमें नवजोत सिंह सिद्धू और sunil jakhar को दरकिनार किया जा रहा है। क्या यही वजह तो नहीं है कि इन सब चीज़ को देखते हुए sunil jakhar ने दामन छोड़ दिया? फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS। नमस्कार।